क्या आप career planning कर रहे हैं कि क्लास टेंथ के बाद क्या किया जाए? पढ़ा जाए या कुछ और? अगर पढ़ा जाए तो क्या पढ़ा जाए? इस वीडियो में हम इसी विषय पर बात करेंगे कि क्लास टेंथ पूरा करने के बाद क्या किया जाए, जिससे आपको अपना करियर चुनने में बहुत ही आसानी होगी। आइए शुरू करते हैं। हेलो, ignited vision classes में आपका स्वागत है। आज हम उन विभिन्न करियर पथों के बारे में बात करने जा रहे हैं जिन्हें आप क्लास दसवीं पास करने के बाद अपना सकते हैं। तो सबसे पहले आता है इंटरमीडिएट स्कूल यानी उच्चतर माध्यमिक शिक्षा। सबसे पहले आप इंटरमीडिएट स्कूल में दाखिला लेकर आप अपनी शिक्षा जारी रखने का विकल्प चुन सकते हैं। इंटरमीडिएट स्कूल्स साइंस, कॉमर्स और आर्ट स्ट्रीम में कोर्स ऑफर करते हैं। इंटरमीडिएट पूरी करने के बाद आप विश्वविद्यालयों या कॉलेजों में स्नातक यानी अंडर ग्रेजुएट कर सकते हैं। यदि आप किसी स्पेशल क्षेत्र में डिग्री हासिल करना चाहते हैं तो यह विकल्प बहुत ही अच्छा है। इंटरमीडिएट में एक स्ट्रीम का चयन करते समय आपको अपनी रुचियों, अपनी क्षमताओं यानी आप किस सब्जेक्ट में अच्छे हैं और भविष्य के करियर, अपने लक्ष्यों पर विचार करना बहुत जरूरी है। साइंस, कॉमर्स और आर्ट स्ट्रीम के बीच चयन करते समय ध्यान रखने योग्य कुछ बातें हैं जिन्हें जानना जरूरी है। जैसे साइंस साइड, अगर आप साइंस साइड लेते हैं तो साइंस साइड उनके लिए है जिन छात्रों की गणित और विज्ञान विषयों जैसे भौतिकी, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान में एक मजबूत योग्यता है, वे साइंस साइड में दाखिला लेने का विकल्प चुन सकते हैं। यह स्ट्रीम उन छात्रों के लिए बहुत अच्छा विकल्प है जो इंजीनियरिंग, मेडिसिन, रिसर्च और टेक्नोलॉजी जैसे क्षेत्र में करियर बनाना चाहते हैं। विज्ञान स्ट्रीम के छात्र शुद्ध विज्ञान विषयों का अध्ययन करने और वैज्ञानिक अनुसंधान, पर्यावरण विज्ञान या फोरेंसिक विज्ञान जैसे क्षेत्रों में करियर बनाने का विकल्प भी चुन सकते हैं। साइंस साइड में भी दो साइड होते हैं, एक होता है मैथ साइड और एक होता है बायो साइड। बाकी चारों सब्जेक्ट सेम होते हैं, केवल यही अंतर होता है आप मैथ ले सकते हैं या फिर बायो ले सकते हैं। बाकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और हिंदी, इंग्लिश होता है। फिर आप इंटरमीडिएट के जरिए आप कॉमर्स साइड भी ले सकते हैं। कॉमर्स साइड में बिजनेस, फाइनेंस, इकोनॉमिक्स और अकाउंटिंग में रुचि रखने वाले छात्र कॉमर्स स्ट्रीम में दाखिला लेने का विकल्प चुन सकते हैं। यह स्ट्रीम उन छात्रों के लिए अच्छा है जो बैंकिंग, वित्त, लेखा, प्रबंधन या कानून जैसे क्षेत्रों में करियर बनाना चाहते हैं। कॉमर्स स्ट्रीम के छात्र व्यवसाय के विशेष क्षेत्रों के बारे में ज्ञान प्राप्त करने के लिए एंटरप्रेन्योरशिप, विपणन या मानव संसाधन जैसे विषयों का अध्ययन करना भी चुन सकते हैं। इंटरमीडिएट स्कूल आपको आर्ट साइड यानी कला स्ट्रीम भी प्रोवाइड करती है। जिन छात्रों का रचनात्मक और कलात्मक झुकाव है वे आर्ट स्ट्रीम में दाखिला लेने का विकल्प चुन सकते हैं। यह स्ट्रीम उन छात्रों के लिए आदर्श है जो पत्रकारिता, साहित्य, ललित कला, प्रदर्शन कला या सामाजिक विज्ञान जैसे क्षेत्रों में करियर बनाना चाहते हैं। आर्ट स्ट्रीम के छात्र सामाजिक विज्ञान के विशिष्ट क्षेत्रों के बारे में ज्ञान प्राप्त करने के लिए मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, इतिहास या राजनीतिक विज्ञान जैसे विषयों का अध्ययन करना भी चुन सकते हैं। साथ साथ आप ये जरूर ध्यान रखें कि ये जो मैं बता रहा हूँ ये केवल सामान्य दिशा निर्देश है और छात्रों को उस स्ट्रीम का चयन करना चाहिए जो उनकी रुचियों, क्षमताओं और उनके भविष्य के करियर के साथ संरेखित होता हो।
अंततः कहा जाए तो स्ट्रीम का चुनाव प्रत्येक छात्र की आकांक्षाओं और क्षमताओं पर निर्भर करेगा। अगर आप इंटरमीडिएट नहीं करना चाहते हैं तो दूसरा ऑप्शन आपको मिलता है व्यावसायिक शिक्षा यानी vocational education. यदि आपके मन में एक विशेष करियर है तो व्यावसायिक शिक्षा आपके लिए विकल्प हो सकती है। व्यावसायिक शिक्षा पाठ्यक्रम विभिन्न क्षेत्रों जैसे स्वास्थ्य सेवा, आतिथ्य, पर्यटन और आईटी में प्रशिक्षण प्रदान करते हैं। इन पाठ्यक्रमों को इंडस्ट्रीज में विशेष नौकरियों के लिए छात्रों को तैयार करने के लिए डिजाइन किया गया है। यह विकल्प बहुत अच्छा है यदि आप व्यवहारिक ज्ञान और कौशल हासिल करना चाहते हैं जो आपके चुने हुए करियर में आवश्यक है। व्यावसायिक शिक्षा एक स्वतंत्र विषय है और इंटरमीडिएट करना अनिवार्य नहीं है, लेकिन आमतौर पर व्यावसायिक शिक्षा का पीछा करने से पहले इंटरमीडिएट करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि यह गणित, विज्ञान और भाषाओं जैसे शैक्षणिक विषयों में एक मजबूत आधार यानी बेस प्रदान करती है। इंटरमीडिएट स्कूल्स छात्रों को व्यावसायिक शिक्षा पाठ्यक्रम को बेहतर ढंग से समझने और उनके ज्ञान को व्यवहारिक स्थितियों में लागू करने में मदद कर सकता है। इसके अतिरिक्त कुछ व्यावसायिक शिक्षा पाठ्यक्रमों में विशेष पात्रता मानदंड हो सकता है यानी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो सकती है, जिनके लिए इंटरमीडिएट करने की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए कुछ स्वास्थ्य देखभाल पाठ्यक्रमों के लिए आपको विज्ञान की बुनियादी समझ की आवश्यकता हो सकती है और साथ ही कुछ आईटी पाठ्यक्रमों के लिए गणित के साथ परिचित होने की आवश्यकता हो सकती है। संक्षेप में कहें तो व्यावसायिक शिक्षा एक स्वतंत्र विषय है, आपको इंटरमीडिएट करने की जरूरत नहीं है, पर साथ ही इंटरमीडिएट की योग्यता व्यावसायिक शिक्षा को आगे बढ़ाने और कुछ पाठ्यक्रमों के लिए पात्रता मानदंड यानी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करने में सहायक हो सकती है। अब क्वेश्चन आता है, आप व्यावसायिक शिक्षा कहाँ से सीख सकते हैं? भारत में व्यावसायिक शिक्षा विभिन्न संस्थानों से सीखी जा सकती है जो व्यावसायिक पाठ्यक्रम और प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रदान करते हैं। भारत में व्यावसायिक शिक्षा के कुछ सामान्य स्रोत हैं जो ये हैं: औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी आईटीआई। ये संस्थान विभिन्न क्षेत्रों जैसे welding, plumbing, AC repairing, electrical work आदि में व्यावसायिक शिक्षण प्रदान करते हैं। दूसरा है पॉलिटेक्निक। पॉलिटेक्निक विभिन्न इंजीनियरिंग क्षेत्रों जैसे मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल और अन्य में डिप्लोमा पाठ्यक्रम प्रदान करते हैं। व्यावसायिक प्रशिक्षण केंद्र यानी वीटीसी, ये केंद्र स्वास्थ्य सेवा, आतिथ्य, पर्यटन और आईटी जैसे विभिन्न क्षेत्रों में प्रशिक्षण प्रदान करते हैं। चौथा है राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एनएसडीसी। यह एक सरकारी संगठन है जिसका उद्देश्य उद्योग के खिलाड़ियों यानी इंडस्ट्रीज के लोगों और प्रशिक्षण प्रदाताओं के साथ साझेदारी के माध्यम से विभिन्न क्षेत्रों में कौशल विकास को बढ़ावा देना है। पांचवा है निजी प्रशिक्षण संस्थान। भारत में कई निजी प्रशिक्षण संस्थान हैं जो विभिन्न क्षेत्रों में व्यावसायिक पाठ्यक्रम प्रदान करते हैं। छठा ऑप्शन हो सकता है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म। हाल ही के वर्षों में देखा जाए तो कई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म सामने आए हैं जो विभिन्न क्षेत्रों में व्यावसायिक पाठ्यक्रम और प्रशिक्षण प्रदान करते हैं। शोध करना और एक प्रतिष्ठित संस्थान या मंच चुनना बहुत महत्वपूर्ण है जो आपकी रुचि के क्षेत्र में व्यावसायिक शिक्षा प्रदान करता है। व्यावसायिक शिक्षा के सर्वोत्तम स्रोतों पर मार्गदर्शन के लिए आप अपने चुने हुए क्षेत्र में करियर सलाहकारों या पेशेवरों से भी परामर्श कर सकते हैं। अगर आप इंटरमीडिएट नहीं करना चाहते, व्यावसायिक शिक्षा नहीं करना चाहते तो आप डिप्लोमा पाठ्यक्रम ले सकते हैं।
व्यावसायिक शिक्षा के ही समान डिप्लोमा पाठ्यक्रम विशेष ज्ञान और कौशल प्रदान करते हैं जो आपको इंजीनियरिंग, वास्तुकला, पत्रकारिता और जनसंचार जैसे विशिष्ट क्षेत्रों में नौकरी खोजने में मदद कर सकते हैं। यह विकल्प बहुत ही अच्छा है यदि आप डिग्री हासिल किए बिना किसी विशेष क्षेत्र के बारे में गहन ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं। डिप्लोमा पाठ्यक्रम आमतौर पर दसवीं कक्षा के बाद अपनाए जाते हैं क्योंकि उन्हें विशेष क्षेत्रों में विशेष ज्ञान और कौशल प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। डिप्लोमा पाठ्यक्रम को पॉलिटेक्निक पाठ्यक्रम के रूप में भी जाना जाता है और वे एक से तीन वर्ष की अवधि के हो सकते हैं। डिप्लोमा कोर्स पूरा करने के बाद छात्र या तो सीधे कार्यबल में प्रवेश करते हैं या आगे की पढ़ाई जैसे डिग्री प्रोग्राम कर सकते हैं। डिप्लोमा पाठ्यक्रम विशेष रूप से उन छात्रों के लिए उपयोगी होते हैं जो इंजीनियरिंग, वास्तुकला और फैशन डिजाइन या आतिथ्य प्रबंधन जैसे विशिष्ट क्षेत्रों में व्यवहारिक कौशल और कार्य तैयार ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं। हालाँकि कुछ डिप्लोमा कोर्स ऐसे भी हैं जो बारहवीं के बाद भी ऑफर किए जाते हैं। ये पाठ्यक्रम आमतौर पर उन छात्रों के लिए डिजाइन किए जाते हैं जो किसी विशेष क्षेत्र में विशेष ज्ञान और कौशल हासिल करना चाहते हैं, लेकिन डिग्री हासिल करना नहीं। ये डिप्लोमा पाठ्यक्रम उन छात्रों के लिए भी मददगार हो सकती है जो अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद सीधे कार्यबल में प्रवेश करना चाहते हैं, यानी सीधे जॉब करना चाहते हैं। इसे संक्षेप में देखा जाए तो डिप्लोमा पाठ्यक्रम आमतौर पर भारतीय शिक्षा प्रणाली में दसवीं कक्षा के बाद किए जाते हैं, लेकिन कुछ डिप्लोमा पाठ्यक्रम ऐसे भी हैं जिन्हें बारहवीं कक्षा के बाद भी अपनाया जा सकता है। डिप्लोमा कोर्स कब करना है, इसका चुनाव व्यक्तिगत छात्र के हितों, करियर के लक्ष्यों और शैक्षिक पृष्ठभूमि पर निर्भर करता है। अगर आपको पिछले तीनों ऑप्शन नहीं पसंद आते हैं तो आप भारतीय सशस्त्र बल में शामिल हो सकते हैं। यदि आप भारतीय सशस्त्र बल में शामिल होने की इच्छा रखते हैं तो आप अपनी दसवीं कक्षा पूरी करने के बाद राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी एनडीए में दाखिला ले सकते हैं। एनडीए भारतीय सेना, नौसेना और वायुसेना में अधिकारी बनने के लिए छात्रों को प्रशिक्षण प्रदान करती है। यदि आप अपने देश की सेवा करना चाहते हैं और सशस्त्र बलों के लिए जुनून रखते हैं तो यह विकल्प बहुत अच्छा है। साथ ही यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि एनडीए मार्ग के माध्यम से दसवीं कक्षा के बाद भारतीय सशस्त्र बलों में शामिल होने के लिए एक प्रतियोगी प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण करने की आवश्यकता होती है, जिसके बाद एक कठोर चयन प्रक्रिया होती है, जिसमें शारीरिक फिटनेस परीक्षण, चिकित्सा परीक्षा और व्यक्तिगत साक्षात्कार शामिल होते हैं, यानी पर्सनालिटी टेस्ट भी होते हैं। यह भी ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि दसवीं कक्षा के बाद भारतीय सशस्त्र बलों में शामिल होने वाले छात्रों को बलों में सेवा करते हुए दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से यानी डिस्टेंस लर्निंग के माध्यम से अपनी इंटरमीडिएट कक्षा पूरी करनी होगी। वहीं बारहवीं कक्षा की पढ़ाई पूरी करने वाले छात्र ऑफिसर ट्रेनिंग अकादमी यानी ओटीए रूट के जरिए भारतीय सशस्त्र बलों में शामिल हो सकते हैं। ओटीए भारतीय सेना में अधिकारी बनने के लिए प्रशिक्षण प्रदान करता है। अब इसे संक्षेप में समझे तो जो छात्र भारतीय सशस्त्र बलों में शामिल होने के इच्छुक हैं वे एनडीए मार्ग के माध्यम से अपनी दसवीं कक्षा पूरी करने के बाद या फिर ओटीए मार्ग के माध्यम से अपनी बारहवीं कक्षा पूरी करने के बाद ऐसा कर सकते हैं। अगर आपको चारों ऑप्शन पसंद नहीं है, यानी आप इंटरप्रेन्योरशिप करना चाहते हैं, यानी आप अपना बिजनेस करना चाहते हैं, यदि आपके पास उद्यमशीलता की मानसिकता है, आप एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं तो आप अपनी दसवीं कक्षा पूरी करने के बाद अपना खुद का व्यवसाय शुरू कर सकते हैं। भारत में युवा उद्यमियों को समर्थन करने के लिए विभिन्न योजनाएँ और कार्यक्रम उपलब्ध हैं। यदि आपके पास कोई व्यवसायिक विचार है, कोई व्यवसायिक, कोई बिज़नेस आइडिया है और आप इसे वास्तविकता बनाना चाहते हैं तो यह विकल्प बहुत अच्छा है। अगर हम देखें तो उद्यमिता के लिए, एंटरप्रेन्योरशिप के लिए कोई निश्चित उम्र या फिर स्तर नहीं है। हालाँकि इच्छुक उद्यमियों के लिए अपना उद्यम शुरू करने से पहले व्यवसाय और उद्यमिता की बुनियादी समझ होना बहुत महत्वपूर्ण है। भारत में कुछ स्कूल और कॉलेज इंटरप्रेन्योरशिप पाठ्यक्रम और कार्यक्रम प्रदान करते हैं जो छात्रों को उनके उद्यमशीलता कौशल और ज्ञान को विकसित करने में मदद कर सकते हैं। वह छात्र व्यवहारिक अनुभव और उद्यमशीलता पारिस्थितिकी तंत्र के संपर्क में आने के लिए विभिन्न उद्यमिता प्रतियोगिताओं और कार्यक्रम में भी भाग ले सकते हैं। इसके अलावा युवा उद्यमियों का समर्थन करने के लिए भारत में विभिन्न योजनाएँ और कार्यक्रम उपलब्ध हैं, जैसे स्टार्टअप इंडिया कार्यक्रम, जो स्टार्टअप करने वाले को धन, सलाह और अन्य संसाधन प्रदान करते हैं। इंटरप्रेन्योर के बारे में संक्षेप में बात किया जाए तो भारतीय शिक्षा प्रणाली में उद्यमिता शुरू करने के लिए कोई निश्चित स्तर या उम्र नहीं है। इच्छुक उद्यमियों के लिए व्यवसाय और उद्यमिता की बुनियादी समझ होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। छात्र इस ज्ञान को उद्यमिता पाठ्यक्रम और कार्यक्रमों, उद्यमिता प्रतियोगिता और कार्यक्रमों में भागीदारी और भारत में युवा उद्यमियों के समर्थन के लिए उपलब्ध विभिन्न योजनाओं और कार्यक्रमों का लाभ उठाकर प्राप्त कर सकते हैं। अब टोटल देखा जाए तो दसवीं कक्षा पूरी करने के बाद आपके पास पाँच ऑप्शन होते हैं जिसके ज़रिए आप अपना करियर चुन सकते हैं। जैसे कि दसवीं कक्षा पूरी करने के बाद आपके पास अपनी रुचियों और लक्ष्यों के आधार पर चुनने के लिए विभिन्न करियर मार्ग हैं। चाहे आप डिग्री हासिल करना चाहते हैं, व्यवहारिक कौशल हासिल करना चाहते हैं या सशस्त्र बलों में शामिल होना चाहते हैं या अपना खुद का व्यवसाय करना चाहते हैं, भारतीय शिक्षा प्रणाली में सभी के लिए कुछ न कुछ है। अब मुझे पूरा यकीन है कि आप अपना करियर आसानी से चुन सकते हैं। इस तरह के एजुकेशनल और इंफॉर्मेशनल वीडियोस देखने और सुनने के लिए ignited vision classes को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।